यह जो मशीन आप देख रहे हैं यह है काजु गतली बर्फी सेटिंग मशीन जो सिर्फ तीन घंटे में 1000 kg काजु गतली का सीट त्यार करती है जी हाँ बिल्कुल 5000 kg और जैसे इसी सीट त्यार हो जाए तो अभी आप देखेंगे कई गुंटल काजु गतली त्यार होने वाली ह के लिए सिर्फ डो ट्रे में डाल कर मशीन के उपर रख दीजिए अभी आप जैसे ही बटन प्रेस करेंगे तो यह देखिए सीट बनने स्टार्ट हो गई है जब रोलर आगे बढ़ता है तो आपको सिर्फ एक बार घी लगाना है इससे सीट की फिंसिंग काफी बहतरी मशीन इतना फास्ट वर करती है कि एक ट्रे सीटिंग करने के लिए सिर्फ पांच सेगंड का समय लगता है एक सीट निकलते ही आप देखिए दूसरा ट्रे रख दिये हैं और सीटिंग स्टार्ट हो गई है ठीकनेस एडजस्ट करने का पूरा उप्सन दिया गया है आप चा क्वाल्टी कम रहेगी तो वो फिंसिंग नहीं आएगी इसमें टेफलोन रोलर लगा हुआ है तो इसकी लाइब भी जादा है और इन फ्यूचर कभी किसी प्रगार की कोई दिक्कत नहीं आएगी सबसे खास चीज है लेस टाइम कंजप्सन गर्म काजु कतली के मिक्षर का जब हम हातों से सीट त्यार करते हैं तो वहाँ पर लगवग 5 मिनट का समय लग जाता है बताइए लगता है ही नहीं और साथ ही में मेहनद भी करनी पड़ती है वहीं पर ये मशिन सिर्फ 5 सिकंड में 5 किलोग्राम का सीट त्यार कर रही है क्योंकि एक ट्रे त्यार करने में सिर्फ 5 सिकंड का ही समय लग रहा है आप देख भी सकते हैं जितना भी ट्रे त्यार हो रहा है अब इसको रखते जाएंगे रखने का क्या रीजन है अभी हम आपको बताते हैं देखिए अभी इसे ठंडा होने के लिए रख रहे हैं और जैसे ही ठंडा हो जाएगा फिर इस तो इस चीज से टेंसम फ्री हो जाईए कि मशेन में किसी प्रगार की कभी कोई दिक्कत आएगी ये जो आप एसेंबली प्लेट देख रहे हैं जिसमें की काजू गतली का एक्स्ट्रा मटरियल निकल रहा है और इसके साथ ही में इसकी पूरी बोडी स्टेनलेस स्टेल 304 से ड ज़्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि 1.5 किलोवाट का हैवी मोटर लगा हुआ है तो मशेन काफी स्पीड में सेटिंग करती है मशेन की जरा वर्किंग देखिए एक बार बटन प्रेस करने पर ये फारवड मूव करती है और आगे जाकर आटोमेटिकली ही बंद हो जाती है उसका शीट तियार कर सकते हैं इसे ऑपरेट करना बहुत एजी है बस खोया बर्फी का मिक्षर रखिए और बटन दबाते ही ये देखिए सेटिंग होना स्टार्ट हो गई है जरूरी नहीं है कि आपके पास experience हो तभी आप मशीन चला सकते हैं बीना किसी experience के भी आप मशीन कई क्विंटल मिठाईयां तियार कर सकते हैं यदि आप अपने ट्रे के अकॉर्डिंग मशीन कस्टमाईज कराना चाते हैं तो कंपनी में ये भी facility मिल जाती है आप अपने requirement के अकॉर्डिंग भी मशीन कस्टमाईज करा सकते हैं एक emergency स्विच दिया गया है बाइचांस यद लेकिन टेंसर ना लीजिए इसके नीचे heavy duty lockable wheel लगे हुए हैं तो आप कहीं भी असानी से move कर सकते हैं इसके द्वारा setting करने पर जो fincing आ रही है इसकी quality आपको कैसी लग रही है मुझे comment करके अभी बताईए बड़े लेबल में production करने के लिए ये machines बहुत बहतरी काम करती है क्योंकि factory में time कम होता है और production जादा करना होता है सायद आपके mind में ये बात होगी कि काजु गतली या बरिफी की mark सिर्फ तेवहरोम होती है लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है हर खुशी के मौके पर अपने भारत में मिठाई चलती है और मैं आपको एक secret चीज बताओं हमारे इंडिया की जितनी भी बड़ी बड़ी कमपनिया हैं इंडिया में production करके बाहर देशों में export करते हैं जी हाँ बिल्कुल उनके बाहर बहुत सारे stores बने हुए हैं क्योंकि बाहर देशों में अपनी मिठाई की mark बहुत है साथ आपको विश्वास न हो रहा हो तो जा कर एक ब कोड कर सकते हैं तो बताइए कैसा प्लान है यह रखने के कुछ घंटे बाद जब यह ठंडा हो जाए तब इसकी cutting की जाती है और cutting करने के लिए यह काजु कदली बरफी cutting stencil बहुत बहतरीं काम करता है बहतरीं बोलने का reason यह है कि भले न यह सिर्फ एक प्लेट की तरह लग र रहेगा अब आप आँख बंद करके भी cutting कर सकते हैं नॉर्मल चाकु से cutting करने पर सबसे बड़ा issue यही आता है कि काजु कदली की piece बरावर नहीं होते हैं या तो कोई piece छोटा हो गया या तो कोई बड़ा और size maintain करने में ही time लग जाता था लेकिन इसमें ऐसा कोई issue नहीं आती है तो इसमें diagonal stencil लगा कर cutting करते हैं इसका thickness 2 mm है और size आपके उपर depend करती है आप जितने size में requirements ने करेंगे company आपके according customize करके दे देगी इसके भी पूरी body SS304 की बनाई गी है main benefit तो यह है कि cutting करते time आपको ध्यान रखने की जरूरत ही नहीं है कि कहां पर cutting की है कहां पर नही बस इसमें plate लगाना है और उसके बाद cutting करते जाना है size भी आपको maintain रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी बलकि plate में size पहले से ही maintain है आप cutting करते जाएंगे size खुद पखुद maintain रहेगी cutting करते समय main time तो इसका size maintain करने में ही लग जाता है ध्यान रखना पड़ता है कि कोई piece जुगतली त्यार किये जाती है इस स्क्रीन में आपको number दिख रहा है इस पर आप call करके baker sprite से अपना भी एक खुद का factory setup करवा सकते हैं तो शुरू करें